Welcome to my channel. We will learn today bihar gk। Bihar के जो सामान्य ज्ञान है उससे हम लोग परिचित होंगे। ये जो टॉपिक होगा ये आने वाले जो Bpsc Bihar super TET का जो एग्ज़ाम होने वाला है उसके लिए वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। चाहे one to five, six to eight, nine to ten या टेन प्लस टू की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। सो वीडियो को स्किप ना करें, पूरा पूरा वीडियो देखें और अपने नॉलेज को इंक्रीज करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो हम लोग जान लें मध्यकालीन Bihar में प्रमुख व्यक्ति, Bihar के सुप्रसिद्ध संत सैफुद्दीन मनेरी का संबंध सूफियों के फिरदौसी संप्रदाय से था। Bihar के जो सुप्रसिद्ध संत थे सैफुद्दीन मनेरी का संबंध किससे था? सूफियों के फिरदौसी संप्रदाय से था। उनका जन्म मनेर में 1262 ईस्वी में और मृत्यु 1377 ईस्वी में Bihar शरीफ में हुआ था। उन्होंने सुहरावर्दी की अरबी कृति अबद उल मुरीदीन पर एक भाष्य लिखा। यहाँ से क्वेश्चन अराइज हो सकते हैं कि सुहरावर्दी, सुहरावर्दी सिलसिला के मानने वाले कौन थे Bihar में और उनकी कृति क्या थी और उन्होंने कौन सा भाष्य लिखे। उनकी प्रसिद्ध कृति मकतूबात ए शादी में उद्धृत है। ठीक है, आप आगे जाने, आगे क्या है, मोहम्मद शाह नुहानी। देखिए मोहम्मद शाह जो नुहानी थे, लोधी शासकों के काल में Bihar में अफगान सामंत पानीपत की पहली लड़ाई 1526 ईस्वी के बाद Bihar में प्रथम स्वतंत्रता, स्वतंत्र अफगान राज्य का संस्थापक माना जाता है। मोहम्मद शाह नुहानी लोधी के शासक थे। आपको तो पता है पानीपत की पहली लड़ाई बाबर और लोधी शासकों यानी इब्राहिम लोधी के बीच लड़ी गई थी। लेकिन हम लोग जो पढ़ रहे हैं वो पढ़ रहे हैं Bihar के बारे में। तो मोहम्मद शाह नुहानी लोधी शासकों के काल में Bihar में अफगान सामंत पानीपत की पहली लड़ाई के बाद Bihar में प्रथम स्वतंत्र अफगान राज्य का संस्थापक थे।
अब इसके बाद स्थान आता है शेरशाह सूरी का। 1539 ईस्वी से 1545 ईस्वी तक भारत में उनका शासनकाल रहा। ठीक है, आप आगे जाने, आगे क्या है? दाऊद खान Bihar और बंगाल के स्वतंत्र अफगान राज्य का अंतिम शासक। दाऊद खान कौन थे? Bihar और बंगाल के स्वतंत्र अफगान राज्य का अंतिम शासक और अकबर ने 1576 में यानी 1576 ईस्वी में पराजित कर Bihar को मुगल साम्राज्य में मिला लिया। देखिए यहाँ से क्वेश्चन राइज होंगे कि अकबर ने Bihar को मुगल शासक शासन में कब सम्मिलित किया, तो आप कह सकते हैं 1576 में नहीं 1576 ईस्वी में किस राजा को Bihar और बंगाल को स्वतंत्र अफगान शासक थे दाऊद खां को हराकर उसे मतलब Bihar और बंगाल को किसमें मिला लिया, तो मुगल साम्राज्य में। अब आता है स्थान गुरु गोविंद सिंह जी का। सिखों के दसवें गुरु जन्म फिफ्थ जनवरी 1666 को वर्तमान पटना साहिब में पांच ककार एवं पाहुल प्रारंभ किया। खालसा पंथ के संस्थापक माने जाते हैं। कौन? गुरु गोविंद सिंह जी। सिखों के दसवें गुरु थे। जन्म 5 जनवरी सोलह सौ छियासठ ईस्वी को वर्तमान पटना साहिब में पांच ककार एवं पाहुल प्रारंभ किया और खालसा पंथ के संस्थापक माने जाते हैं। ओके ओके, आपने यूनिट कंप्लीट कर ली। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, वीडियो लाइक करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।